नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर Mcx Sure Gain के इस वीडियो ट्यूटोरियल में। मैं हूं आपका दोस्त परवीन राणा और आज के इस वीडियो में दोस्तों हम बात करेंगे Algo trading के बारे में। आज के इस वीडियो में दोस्तों हम जानेंगे कि Algo trading आप किस तरीके से कर सकते हैं और हम आपको टूल भी दिखाएंगे जिसमें आप वेब बेस्ड Algo trading कर सकते हैं, यानी कि एक ब्राउज़र के थ्रू या फिर एक मोबाइल एप्लीकेशन के थ्रू आप Algo trading कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में जिस वेब बेस्ड ब्राउज़र की हम बात कर रहे हैं, ब्राउज़र बेस्ड Algo trading की हम बात कर रहे हैं, उसका नाम है दोस्तों Algo Terminal. Algo Terminal पे हमने आपको दो तरीके के ऑप्शंस दिए हैं जिनके थ्रू आप ऑटो ट्रेडिंग कर सकते हैं। सबसे पहला तरीका उसमें यह है कि आप चार्टिंग software की मदद से ऑटो ट्रेडिंग कर सकते हैं, यानी कि एक चार्टिंग software में आने वाले सिग्नल्स को ऑटोमेट कर सकते हैं और उनको ऑटोमेट करके उनके सिग्नल्स को ब्रिज के थ्रू अपने ट्रेडिंग टर्मिनल्स पर पहुंचा सकते हैं। इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक और चीज़ बता दूं कि उसमें दूसरा ऑप्शन एक ये भी है कि मान लीजिए आपके पास अपनी कोई स्ट्रेटजी नहीं है, आपको नहीं पता कि किस तरीके से स्ट्रेटजीज़ को डेवलप करते हैं या कोई भी टेक्निकल नॉलेज आपको नहीं है, तो हमारी दी हुई प्री डिफाइंड स्ट्रेटजीज़ को भी आप यूज़ कर सकते हो। और ये एक प्लग एंड प्ले ऑप्शन आपको यहाँ पर मिल जाएगा जिसमें आपको सिर्फ स्टार्ट और स्टॉप करना है और आप अपनी Automatic Trading को बड़े ही आराम से बहुत ही ईजीली परफॉर्म कर पाएंगे। इसमें कई तरीके के ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं। जो मेटाट्रेडर के साथ ट्रेडिंग करने का ऑप्शन है उसमें तो इतनी ज़्यादा कस्टमाइजेशंस अवेलेबल हैं कि मान लीजिए आपके पास कोई अपनी पर्सनल स्ट्रेटजी है, आप चाहते हैं कि भाई मेरी जो स्ट्रेटजी है मैं उसी के थ्रू यहाँ पर जितने भी ऑर्डर्स हैं उनको आगे जो है भेजना चाहता हूँ, तो वो बहुत ही आसानी से आप उसको भेज सकते हैं क्योंकि उसमें हम लोग आपको कस्टमाइजेशन का ऑप्शन देते हैं। हम लोग MQL में यानी कि MetaTrader 4 software use करते हैं जिसमें कि हम MQL जिसका एक कोडिंग होता है मेटाकोट लैंग्वेज करके, उसमें हम आपको डेवलप करके दे सकते हैं। उसके लिए हम वन टाइम डेवलपमेंट चार्ज लेते हैं जो कि बहुत ही नॉमिनल होता है। तो आपकी कोई स्ट्रेटजी हो उसके ऊपर भी हम बना के आपको ऑटो ट्रेडिंग दे सकते हैं, या फिर अगर आप हमारी स्ट्रेटजीज़ को यूज़ करना चाहते हैं तो Algo Terminal के सब्सक्रिप्शन के साथ आपको डिफ़ॉल्ट तीन स्ट्रेटजीज़ मिलती हैं। आगे उस इस वीडियो में मैं आपको आगे बताऊंगा कि किस तरीके से उन स्ट्रेटजीज़ का आप इस्तेमाल करके अपनी ट्रेडिंग को प्रॉफिटेबल बना सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, बिना समय गवाए इस वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन उससे पहले मैं एक चीज़ और कहना चाहूँगा, जो भी हमारे चैनल पर नए हैं उनसे मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिए, क्योंकि जो आपको इस चैनल पर देखने को मिलेगा वो आपको कहीं नहीं मिलेगा। और हम अपने चैनल पर stockmarket से रिलेटेड बहुत अच्छी अच्छी वीडियोस डालते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को आगे बढ़ाते हैं, शुरू करते हैं।
तो दोस्तों, जो स्क्रीन अभी आप देख रहे हैं इसमें आपको जो दिखाई दे रही है वो है Algo Terminal की वेबसाइट। सबसे पहले आपको गूगल पे जाना है और गूगल पे यहाँ पर आपको टाइप करना है W W W dot algo terminal dot in. Algo terminal dot in पे जब आप जाएंगे तो ये पेज जो आपको अभी स्क्रीन पे दिख रहा है ये पेज आपको दिखेगा। इसमें आपको सबसे पहले लॉगिन पे जाना है। सबसे पहले आपको लॉगिन पे जाने के बाद एक पेज दूसरा खुलेगा जी। तो ये पेज सबसे पहला पेज आपको दिखेगा जब आप पहली बार इस वेबसाइट पे आएंगे। तो उसके बाद आपको साइन अप पे क्लिक करना है और साइन अप पे क्लिक करने के बाद ये कुछ डिटेल्स आपसे मांगेगा। ये डिटेल्स फिल करने के बाद जब आप नेक्स्ट पेज पर आएंगे तो ये आपसे वेरिफिकेशन कोड रिसीव करने के लिए एक बटन आएगा, I am not robot का। मैं आपको एक एग्जांपल दिखा देता हूँ। मान लीजिए मैं अपना यहाँ पर नाम लिखता हूँ जी, मैंने मोबाइल नंबर सही नहीं डाला है, आपको सही डालना है क्योंकि मेरा ऑलरेडी यहाँ पर अकाउंट रजिस्टर्ड है। तो यहाँ पर ये मुझे एक रिजेक्शन दे देगा, मुझे कह देगा कि आपका मोबाइल नंबर ऑलरेडी रजिस्टर है, इसलिए मैंने यहाँ पे एक दूसरा मोबाइल नंबर डाला है ताकि मैं आपको एक डेमो यहाँ पे दिखा सकूँ। यहाँ पे दोस्तों I am not robot पे क्लिक करना है इस तरीके से और उसके बाद रिसीव वेरिफिकेशन कोड पे क्लिक करना है। जब आप रिसीव वेरिफिकेशन कोड पे क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल पर एक मैसेज आएगा, उस मोबाइल के मैसेज को वहाँ पर इनपुट कर देना है और इनपुट करने के बाद आपका अकाउंट जो ओपन हो जाएगा। तो दोस्तों मेरा ऑलरेडी अकाउंट है तो मैं अपने अकाउंट से लॉगिन करके अब आपको दिखाता हूँ कि आगे की स्क्रीन क्या कहती है। तो यहाँ पर मैंने अपनी क्रेडेंशियल डाल के इसको लॉगिन कर दिया है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मुझे तीन अलग-अलग ब्रोकर्स के नाम आ रहे हैं। पहला आ रहा है काइट, दूसरा आ रहा है एलाइस ब्लू और तीसरा आ रहा है अपस्टॉक्स। तो जिस भी ब्रोकर का मेरे पास अकाउंट है मैं उस अकाउंट को यहाँ पर लॉगिन कर सकता हूँ। अगर मुझे ज़ीरोधा का करना है तो मैं काइट वाले पे जाके लॉगिन करूँगा। मुझे एलाइस ब्लू का करना है तो मैं यहाँ एलाइस ब्लू के अकाउंट पे आके लॉगिन करूँगा। और अगर अपस्टॉक का करना है तो अपस्टॉक की एपीआई की और सीक्रेट यहाँ पर डाल के लॉगिन करूँगा। तो दोस्तों मैं यहाँ पर एलाइस ब्लू का अकाउंट करने जा रहा हूँ। अब यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ और बताता हूँ कि जब आप लॉगिन आईडी डालते हैं, कोई भी लॉगिन आईडी, जैसे मैं यहाँ पे अपनी लॉगिन आईडी डाल रहा हूँ, ये मेरे पास एक डेमो अकाउंट है, उसकी लॉगिन आईडी मैं यहाँ पे डाल रहा हूँ। और आंसर की बात जो ये आ रही है, कई बार दोस्तों लोग कंफ्यूजन में आ जाते हैं कि ये आंसर मुझे क्या डालना है, क्योंकि क्वेश्चन यहाँ पे कुछ लिखा हुआ नहीं है। और एलाइस ब्लू में जब आप जाते हैं तो टू एफ ए के दो क्वेश्चंस आते हैं, उन दो क्वेश्चंस के दो आंसर अलग-अलग या एक जैसे आंसर्स आप करके रखते हो जो कि आप वहाँ पर डाल के लॉगिन करते हो।
यहाँ पे दोस्तों एक चीज़ हमें करनी बहुत इंपॉर्टेंट है, वो ये कि जब भी आप इसके अंदर आते हो तो आपको उससे पहले अपने एलिस ब्लू पे जाके अपने जो सिक्योरिटी क्वेश्चंस के आंसर हैं उन सभी क्वेश्चंस को सेम आंसर देना होगा। जैसे कि मान लीजिए पाँच क्वेश्चन माँगता है तो पाँच क्वेश्चंस को आप वन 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 ऐसे लिख सकते हैं, या कुछ भी जो भी आपको अच्छा लगता है उस तरीके से पाँचों क्वेश्चंस के आंसर सेम करने होंगे। सेम करने के बाद आपको यहाँ पे डालना होगा। जैसे मैंने यहाँ पर ए अपने क्वेश्चंस का आंसर रखा हुआ है तो मैं यहाँ पर ए लिख के लॉगिन कर रहा हूँ। तो यही लॉगिन करने का तरीका है दोस्तों एलिस ब्लू के साथ वाली ऐप्स में जब भी हम लॉगिन करेंगे अपने अपने किसी भी टूल के साथ तो हमें यही फॉर्मूला अपनाना है। हमें जाना है अपने and dot Alice Blue online dot com पर और वहाँ पर सबसे नीचे आता है लिखा हुआ फॉरगॉट पासवर्ड। तो फॉरगॉट पासवर्ड पे जाने के बाद रीसेट टू एफ ए का एक टैब आता है, उस पर क्लिक करके अपनी डिटेल्स डालेंगे तो वो वहाँ पर आपको सक्सेसफुली रीसेट कर देगा। उसके बाद फिर आप लॉगिन कीजिए अपने आईडी से। तो जैसे ही लॉगिन करेंगे तो टू एफ ए के आंसर्स पूछने की बजाय वो क्वेश्चंस दे देगा आपको और आंसर सेट करने का ऑप्शन दे देगा। तो अभी यहाँ पर मैं अपना अकाउंट जो है वो लॉगिन कर रहा हूँ। ये मैंने लॉगिन कर दिया। लॉगिन करने के बाद ये यहाँ पर आ गया ऑप्शन क्रिएट लिंक करने का। तो अब दोस्तों मैं आपको बताता हूँ, सबसे पहले ऊपर जो दो ऑप्शन दिए हैं हमें, एक टर्मिनल का ऑप्शन है और एक स्ट्रेटजीज़ का ऑप्शन है। तो अभी सबसे पहले मैं आपको टर्मिनल के ऑप्शन के बारे में बताऊंगा, क्योंकि टर्मिनल का ऑप्शन बहुत इंपॉर्टेंट है। जो भी लोग मेटा ट्रेडर 4 सॉफ्टवेयर यूज़ करते हैं और चाहते हैं कि मेरी जो ट्रेडिंग है वो ऑटोमेटिकली हो मेटा ट्रेडर 4 के थ्रू, वो लोग इस टर्मिनल को इस्तेमाल कर सकते हैं। इसको इस्तेमाल करना बहुत ही आसान है दोस्तों। सबसे पहले हमें करना क्या है, सबसे पहले हमें अपना यहाँ पर कोई भी एक सिंबल क्रिएट कर लेना है जिसमें हमें ट्रेड करना है। मान लीजिए हमें क्रूड ऑयल में ट्रेड करना है तो हम यहाँ पर एम सी एक्स सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर हम लिखेंगे crude oil July future, J U L ही लिखना है खाली, फ्यूचर। तो दोस्तों यहाँ पर क्रूड ऑयल जुलाई फ्यूचर आ गया। मुझे क्रूड ऑयल जुलाई फ्यूचर को सिलेक्ट करना है। प्रोडक्ट में मुझे जो भी प्रोडक्ट रखना है, एम आई एस या नॉर्मल, वो मैं सिलेक्ट कर सकता हूँ। क्वांटिटी में जितनी भी क्वांटिटी मुझे ट्रेड करना है वो मैं यहाँ पर सिलेक्ट कर सकता हूँ। तो अब मान लीजिए मैंने क्वांटिटी सिलेक्ट कर लिया है। एक चीज़ और क्वांटिटी के बारे में दोस्तों मैं बताना चाहूँगा कि अगर आप कमोडिटी यानी कि एम सी एक्स यूज़ कर रहे हैं तो आपको लॉट क्वांटिटी डालनी है, और अगर आप N S E futures use कर रहे हैं तो आपको लॉट साइज़ डालना है। यानी कि अगर बैंक निफ्टी में ट्रेड कर रहे हैं तो आपको यहाँ पर, सॉरी निफ्टी में अगर आप ट्रेड कर रहे हैं तो आपको 75 डालना होगा। ऐसे ही बैंक निफ्टी में ट्रेड कर रहे हैं तो आपको 25 डालना होगा, ना कि एक। तो इस तरीके से यहाँ पर हमें इसको करने के बाद मैं इसको सेव कर देता हूँ।
तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जनरेट हो गया है लिंक हमारा सक्सेसफुली। अब ये लिंक तो जनरेट हो गया है, अब आगे का काम शुरू होता है जिसमें हमें मेटा ट्रेडर 4 की मदद लेनी होगी और मेटा ट्रेडर 4 इंस्टॉल करना होगा। साथ ही साथ हमें इंडिकेटर भी इंस्टॉल करने होंगे जिन इंडिकेटर के ऊपर हमें ट्रेड करना है। तो उसके लिए दोस्तों हम क्या करेंगे, उसके लिए हम सबसे पहले जाएंगे यहाँ पर और यहाँ पर लिखेंगे हम कि Algo Terminal डॉट इन, उसके बाद स्लैश लगाना है, उसके बाद कैपिटल लेटर में लिखना है T M dot E X E. ऐसा लिखने से हमारा मेटा ट्रेडर 4 software इंस्टॉल हो जाएगा। साथ ही साथ एक चीज़ और करनी है हमें, यहाँ पर हमें लिखना है algo terminal dot com dot in forward slash, उसके बाद लिखना है हमें एल्गो डॉट जिप और इसको एंटर मारना है। तो आप देखिए यहाँ पर दो अलग-अलग चीज़ें यहाँ पर नीचे बॉटम पे इंस्टॉल हो गई हैं। पहला है आपका एल्गो जिप और दूसरा है T M dot E X E. तो जब हम T M dot E X E को रन करेंगे डबल क्लिक करके नेक्स्ट करके, तो उसके बाद हमारा मेटा ट्रेडर 4 software जो है वो इंस्टॉल हो जाएगा। जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ, जब हम इसको डबल क्लिक करेंगे तो हमसे ये एक विंडो खुलेगी और उस विंडो में ये हमसे येस मांगेगा और येस करने के बाद हमें यहाँ पर नेक्स्ट करना है। तो नेक्स्ट करने से मेटा ट्रेडर 4 यहाँ पर इंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा और जब मेटा ट्रेडर 4 इंस्टॉल हो जाएगा तो ये हमें ओपन करके दिखाएगा मेटा ट्रेडर 4 को। तो अभी देखिए आप जिस तरीके से ये मेटा ट्रेडर 4 इंस्टॉल हो रहा है, इंस्टॉल होने के बाद ये ऑटोमेटिकली मेटा ट्रेडर 4 ओपन कर देगा और ओपन करने के बाद हमें जो हमारी ज़रूरत की चीज़ें हैं वो वहाँ पर डालनी होंगी मेटा ट्रेडर 4 में, ताकि हम अपना आगे का काम आसानी से कर पाएँ। तो दोस्तों ये यहाँ पर इंस्टॉल हो गया है। उसके बाद मैं फिनिश पे क्लिक करूँगा। जैसे मैं फिनिश पे क्लिक करूँगा उसके बाद ये मेटा ट्रेडर 4 software को ओपन करेगा और वहाँ पर कुछ ऑप्शंस आएंगे, उसके बारे में अभी हम यहाँ पर देखेंगे कि किस तरीके से क्या-क्या चीज़ें ओपन होती हैं और हमें क्या-क्या करना होता है। तो दोस्तों जब मेटा ट्रेडर 4 इंस्टॉल होता है तो इंस्टॉल होने के बाद, पहली बार इंस्टॉल होने के बाद इस तरीके की एक विंडो आपको दिखाई देगी। उस पर आपको स्कैन पे क्लिक करना है और स्कैन करके यहाँ पर देखना है कि आपके मशीन पे सर्वर दोनों एक्सेस हो पा रहे हैं नहीं हो पा रहे हैं। उसके लिए आप अंदाज़ा इससे लगा सकते हो कि जब ये दोनों यहाँ पर सर्वर की डिटेल के आगे, एड्रेस के आगे यहाँ पे ग्रीन ग्रीन कलर के टिक मार्क आ जाएं तो आप ये समझ लो कि आपका यहाँ पर ये सर्वर ढंग से ले लिया है इसने। उसके बाद आपको क्या करना होता है, उसके बाद जब हम इस विंडो को क्लोज़ करते हैं तो ऑटोमेटिकली आपकी यहाँ पर ये लॉगिन वाली जो विंडो है ये ओपन हो जाती है। यहाँ पर मैंने ऑलरेडी डेमो की डिटेल्स डाली हुई हैं। आपको अगर डेमो की डिटेल्स चाहिए हो तो आप हमारे नंबर जो कि बॉटम पे आपको दिख जाएगा, उस नंबर पे आप कॉल कर सकते हैं और कॉल करके या फिर आप व्हाट्सएप करके आप हमसे डेमो आईडी पासवर्ड ले सकते हैं, जो कि आप डेमो आईडी पासवर्ड के थ्रू इसको चला सकते हैं। और इसको चलाने के बाद जो नेक्स्ट स्टेप है हमारा दोस्तों वो ये है कि हमें जब ये यहाँ पर लॉगिन हो जाए तो हमें जाना होगा टूल्स में, उसके बाद हमें जाना होगा ऑप्शंस में, उसके बाद हमें जाना होगा यहाँ पर एक्सपर्ट एडवाइज़र के टैब में और यहाँ पर हमें अलाउ डीएलएल को इसको टिक करना है। ये अनटिक नहीं होना चाहिए, ब्लैंक नहीं होना चाहिए, इस पर राइट कलर का साइन होना चाहिए। राइट कलर का साइन अगर नहीं है तो हमें वहाँ पर टिक कर देंगे और टिक करने से राइट कलर का साइन आ जाएगा। उसके बाद हमें कर देना है ओके। अब दोस्तों MT4 हमारा इंस्टॉल हो गया और हमने एक सिंपल सी जो सेटिंग इसमें करनी थी वो भी कर ली है। अब इसके बाद हमारा नेक्स्ट स्टेप है कि हमें इसके अंदर इंडिकेटर्स को डाउनलोड करना होगा। इंडिकेटर को डाउनलोड करने के लिए दोस्तों हम क्या करेंगे, उसके लिए हम जाएंगे सबसे पहले अपने वो एल्गो डॉट जिप वाले फोल्डर में। ये मैंने यहाँ पर इसको अनजिप कर दिया है, मेरे डेस्कटॉप पे आ गया है। अब मैं इसको डबल क्लिक करके आपको दिखाता हूँ। इसमें कुछ फाइल्स हैं दोस्तों, एक फ़ाइल है इसमें इंक्लूड फाइल और कुछ है इंडिकेटर्स की फ़ाइल। तो हम क्या करेंगे दोस्तों, सबसे पहले हम इंडिकेटर्स की फ़ाइल्स को उठाएंगे। यहाँ पर इन दोनों फाइल, इन सारी फाइल्स को हम सिलेक्ट कर लेंगे, इंक्लूड फाइल को हम छोड़ देंगे और इनको करेंगे कॉपी। उसके बाद हम मेटाट्रेडर 4 के अंदर आएंगे और यहाँ पर हम फाइल में जाएंगे, ओपन डेटा फोल्डर में जाएंगे और उसके बाद हमें जाना होता है दोस्तों मेटा कोड लाइब्रेरी के इस फोल्डर में, M Q L four folder में। उसके बाद हमें जाना होता है इंडिकेटर्स के फोल्डर में और यहाँ पर हम राइट क्लिक करके एक फोल्डर बना सकते हैं। न्यू पे जाके न्यू फोल्डर पे जा सकते हैं। न्यू फोल्डर पे जब हम जाएंगे तो नया फोल्डर बन जाएगा। उस फोल्डर को हम नाम दे सकते हैं Algo Terminal. ये मैंने Algo Terminal इसको नाम दे दिया। अब Algo Terminal के फोल्डर के अंदर हम जाएंगे और यहाँ पर इन इंडिकेटर्स को पेस्ट कर देंगे। तो दोस्तों अब ये चारों पांचों इंडिकेटर्स जो थे वो पेस्ट हो गए हमारे। इसमें से कुछ इंडिकेटर जो हैं, तीन इंडिकेटर आपको फ्री मतलब मिलते हैं सब्सक्रिप्शन के साथ। अगर आप बेसिक सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो उसमें आपको तीन इंडिकेटर मिलेंगे, जिसमें से एक है बटन ट्रेडिंग का, एक है आपका मल्टी इंडिकेटर का और एक है आपका सुपर ट्रेंड इंडिकेटर का। यहाँ पर जो दो इंडिकेटर और हमने दिखाए हैं, इंट्रामैक्स और मनी मशीन 2.0, ये दोनों पेड इंडिकेटर हैं। इनके लिए आपको एक्स्ट्रा अमाउंट पे करना होगा। वो जब आप कॉल करेंगे तो हम आपको उसके बारे में इंफॉर्मेशन दे देंगे। फिलहाल हमने Algo Terminal का यहाँ पर फोल्डर बना के दोस्तों इंडिकेटर पेस्ट कर दिया इंडिकेटर के फोल्डर में। तो अब यहाँ पर आते हैं हम इंक्लूड के फोल्डर में। तो इंक्लूड के फोल्डर में जाके तो हमें यहाँ पर एक फ़ाइल मिलती है। इस फाइल को भी हमें करना है कॉपी।
और कॉपी करने के बाद इस फाइल को हमें हमें करना होगा पेस्ट एक फोल्डर के अंदर, वो मैं आपको अभी दे के दिखाता हूँ। तो हमें जाना है उसके बाद फाइल में, उसके बाद जाना है ओपन डेटा फोल्डर में, और उसके बाद हमें जाना है दोस्तों एम क्यू एल फोर के अंदर इंक्लूड करके फोल्डर आएगा, उसके अंदर यहाँ पर हम इसको पेस्ट कर देंगे दोस्तों। अभी मैंने यहाँ पर इस फाइल को पेस्ट कर दिया है। तो अब पेस्ट करने के बाद आप दोस्तों देख सकते हैं कि ये फाइल यहाँ पर दिखाई दे रही है इंक्लूड में एच टी टी पी की, और यहाँ पर इंडिकेटर्स के अंदर हमारा इंडिकेटर्स का फोल्डर भी बन गया है Algo Terminal के नाम से। अब दोस्तों हम क्या करेंगे, अब हम जाएंगे और इंडिकेटर्स को अप्लाई करेंगे और उस तरीके से हम चार्ट में लगा लगा के देखेंगे। तो सबसे पहले मैं एक एक करके आपको सारे इंडिकेटर्स दिखाता हूँ कि किस तरीके से इंडिकेटर्स दोस्तों काम करते हैं और किस तरीके से इंडिकेटर का परफॉर्मेंस रहता है। तो यहाँ पे अब मैं आपको दिखाता हूँ, सबसे पहले हम क्रूड ऑयल का चार्ट लगाएंगे। देखिए मेटाट्रेडर 4 में जब आप सिंबल्स पे जाते हो राइट क्लिक करके तो आपको अलग-अलग मार्केट के सिंबल्स यहाँ पर दिखाई देते हैं। जैसे एम सी एक्स यहाँ पर है, एन एस सी फ्यूचर ये है, एन एस सी कैश है, ये स्पॉट वाला जो कैश का होता है। उसके बाद ऑप्शंस का डेटा भी हमारे पास अवेलेबल है। तो हम एम सी एक्स में जाएंगे और यहाँ पर हमें क्रूड ऑयल का चार्ट चाहिए, तो हम यहाँ पे क्रूड ऑयल का चार्ट सबसे पहले ढूंढेंगे। एम सी आर ओ ये क्रूड ऑयल का चार्ट है। तो अब क्रूड ऑयल में मान लीजिए दोस्तों हमें ट्रेडिंग करनी है, तो हम यहाँ पर राइट क्लिक करेंगे, इसको चार्ट विंडो पे क्लिक करेंगे। चार्ट विंडो पे क्लिक करने के बाद इसका चार्ट ओपन हो जाएगा। ऊपर जो टाइम फ्रेम का सेक्शन है उसमें से कोई भी टाइम फ्रेम हम चूज़ कर सकते हैं अपनी स्ट्रेटजी के अकॉर्डिंग। जैसे कि अभी जो अभी की जो स्ट्रेटजी हम लगाने जा रहे हैं उसके लिए पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम जो है वो अच्छा होता है। तो अब पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम लगाने के बाद दोस्तों अब मैं यहाँ पे स्ट्रेटजी को अप्लाई करूँगा। तो हमें क्या करना है दोस्तों, यहाँ पे अगर आपको एक बात और बता दूं, अगर आपको वो जो फोल्डर आपने बनाया है वो फोल्डर यहाँ पे नहीं दिख रहा है, जैसे कि अभी आप देखेंगे यहाँ पर वो फोल्डर आपको दिखाई नहीं दे रहा है जो फोल्डर हमने बनाया था, तो हमें राइट क्लिक करके रिफ़्रेश करना है इसको। रिफ़्रेश करने से क्या है कि वो फोल्डर हमें यहाँ पे दिखने लग जाएगा। अब देखिए ये फोल्डर यहाँ पे हमारे लिए विजिबल हो गया है, Algo Terminal का अब दिखने लगा है। तो सबसे पहले दोस्तों हम बात करेंगे बटन ट्रेडिंग इंडिकेटर की। बटन ट्रेडिंग इंडिकेटर को हम दोस्तों आ, आप एक तरीके से इजी ट्रेडिंग या सेमी ऑटो भी कह सकते हैं। सेमी ऑटो में क्या है कि आपको कुछ नहीं करना, सिर्फ यहाँ पर ए पी आई की को पेस्ट करना है और उसके बाद बटन दबाने से आपका ट्रेड जो है वो ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म पे चला जाएगा। तो यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ दोस्तों, ये हमारा टर्मिनल है। यहाँ पर से हमें ये चीज़ कॉपी करनी होगी एपीआई, इस पर क्लिक करते ही हमारा ये लिंक कॉपी हो जाता है और उसके बाद हमें आके यहाँ पे इसको डबल क्लिक करके इस लिंक को पेस्ट करना है। उसके बाद हमें डिसाइड करना है कि हमारा ब्रोकर कौन सा है, जो भी हमारा ब्रोकर है उसके हिसाब से हम इसको सेट करेंगे। जैसे कि मेरा एलाइस ब्रोकर था तो मैं यहाँ पर एलाइस सिलेक्ट करूँगा, आपका ज़ीरोधा होगा तो आप काइट यूज़ कर सकते हो और उसके बाद आपको करना है ओके। ओके करने से आप देखेंगे नीचे एक बटन पे बटन से बने हुए आगे हैं, बटन से बने हुए आगे हैं, तो इनको हमें प्रेस करना है। अब मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ कि ऊपर जो ये टर्मिनल की विंडो होती है यहाँ पर देखने से हमें कुछ एक चीज़ें पता लगती हैं उनको मैं अभी आपको यहाँ पर दिखाता हूँ कि जब हमने यहाँ पे अब चार्ट लगा दिया है, चार्ट के अंदर हमने इंडिकेटर भी अप्लाई कर दिया और साथ में एपीआई भी पेस्ट कर दिया। अब हमें क्या करना होगा दोस्तों, अगर ट्रेड करना है तो यहाँ पे इसको स्टार्ट करना होगा। जब इसको हम स्टार्ट करते हैं तो उसके बाद यहाँ पर ये रेड कलर का बॉक्स बन जाता है, इसका मतलब ये स्टार्ट हो गया। अब मान लीजिए हमें क्वांटिटी एक एक क्वांटिटी में ट्रेड करना है तो यहाँ पे क्वांटिटी वन ऑलरेडी लिखी है। मान लीजिए हमें बाय करना है इस लेवल पे तो हम बाय का बटन प्रेस करेंगे। तो दोस्तों जैसे ही हम बाय का बटन प्रेस करेंगे तो ये हमारी ऑटो ट्रेडिंग होनी स्टार्ट हो जाएगी। अब ये देखिए मैंने बाय का बटन प्रेस किया तो इसने बताया मुझे स्टेटस 200, 200 का मतलब ओके हो गया है आपका ट्रेड। मैसेज सक्सेस, सक्सेस का मैसेज आ गया, इसका मतलब हमारा ट्रेड यहाँ पर ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म पे हो गया। अब अगर मान लो हमें ट्रेड देखना है तो यहाँ पे सबसे पहले हम हिस्ट्री में जाके देख सकते हैं। ये देखिए हमारा ट्रेड लग गया है, ऑर्डर ऑर्डर ये आ गया, ऑर्डर आईडी यहाँ पर हमें कुछ मिली नहीं है क्योंकि हमारा ऑर्डर जो है वो रिजेक्ट हो गया है क्योंकि हमारे पास फंड नहीं था। मैं आपको दिखाता हूँ उस ऑर्डर को कि वो ऑर्डर किस तरीके से कहाँ पे जाके लगा है, उसकी इन्फॉर्मेशन मैं आपको देता हूँ यहाँ पर। उसके लिए हमें जाना होगा अपने एल के अकाउंट में, आठ dot L I blue online dot com पर जाएंगे, वहाँ पर अपने अकाउंट के साथ लॉगिन करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बाय का ऑर्डर सक्सेसफुली लग गया है, रिजेक्ट हो गया क्योंकि अकाउंट डेमो का है, इसमें फंड नहीं है, इसलिए ये अकाउंट रिजेक्ट हो गया है। यहाँ पर अब जो ट्रेड आया था वो रिजेक्ट हो गया। अब आगे बढ़ते हैं और जैसे मान लीजिए अब ये वाला बाय का ऑर्डर लग गया है, अब हमें इसी ऑर्डर को क्लोज़ करना है, बाय के ऑर्डर को क्लोज़ करना है तो हम क्लोज़ बाय पे क्लिक कर देंगे। क्लोज़ बाय पे जब हम क्लिक करेंगे तो एक और ट्रेड हमारा टर्मिनल पे लग जाएगा और टर्मिनल पे लगने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपको एक और मैसेज यहाँ पर हिस्ट्री में दिखाई दे जाएगा कि आपका बाय के बाद सेल भी हो गया है और आपका जो ऑर्डर है वो क्लोज़ हो गया है। यहाँ पर आप देखिए यहाँ पर दो ऑर्डर्स आपको यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। तो दोस्तों इस तरीके से बटन ट्रेडिंग काम करता है। साथ ही साथ बटन ट्रेडिंग में एक ऑप्शन और भी है, वो मैं आपको दिखाता हूँ। राइट क्लिक करके इंडिकेटर लिस्ट पे जाएंगे। इंडिकेटर लिस्ट पे जाने के बाद डबल क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको दिया हुआ है एनेबल स्टॉप लॉस टारगेट। अगर आपको स्टॉप लॉस टारगेट भी रखना है, मान लो पंद्रह पॉइंट का टारगेट रखना है आपको और पंद्रह पॉइंट का स्टॉप लॉस रखना है, तो आप इस तरीके से पंद्रह पंद्रह इसमें लिख सकते हो। और लिखने के बाद जब आप ओके करोगे तो ओके करने के बाद जब भी कोई आप नया ट्रेड करोगे तो नए ट्रेड के साथ आपको दो लाइनें और दिखाई देंगी जो कि स्टॉप लॉस और टारगेट की ड्रैगेबल लाइन होती हैं दोस्तों। जैसे कि मान लीजिए मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ, मान लीजिए मुझे यहाँ पर बाय करना है तो मैं जैसे बाय का बटन प्रेस करूँगा, प्रेस करने के बाद एक ट्रेड हो जाएगा। ये देखिए ट्रेड हो गया और उसके बाद यहाँ पर हमें दो लाइनें भी दिखाई दे गई। इसमें ग्रीन कलर की जो लाइन है वो टारगेट की लाइन है और रेड कलर की लाइन है वो स्टॉप लॉस की लाइन है। अब इस तरीके से हमने जो स्टॉप लॉस टारगेट सेट किए हैं उस स्टॉप लॉस टारगेट के हिसाब से ये हमारा ट्रेड जो है कंफर्म कर देगा। अगला ट्रेड आने पर अपने आप स्टॉप लॉस की या लगेगा या टारगेट लगेगा तो पोजीशंस को निकाल देगा। यहाँ पर स्टॉप लॉस या टारगेट की लाइन पे डबल क्लिक करेंगे तो ये डबल क्लिक करने के बाद हम इसको एडिट कर सकते हैं। जैसे अभी टारगेट आप देखिए टू नाइन टू नाइन लिखा हुआ आ रहा है, तो अगर मैं इसको ऊपर जाके छोड़ता हूँ तो टारगेट अब देखिए टू नाइन नाइन फोर हो गया है, काफ़ी बड़ा टारगेट हो गया है। स्टॉप लॉस को भी अगर मुझे बढ़ाना है तो मैं इसको और नीचे करूँगा। अभी देखिए आप टू एट नाइन नाइन था, अब ये देखिए टू एट सेवन सेवन हो गया है। तो इस तरीके से स्टॉप लॉस टारगेट्स भी मॉडिफाई आप इस इंडिकेटर के अंदर कर सकते हो। एक चीज़ सबसे खास मैं आपको बताना चाहूँगा कि जब भी आप मेटा ट्रेडर फोर चलाते हो तो आपको इंडिकेटर एक बार अप्लाई करने के बाद राइट क्लिक करके इंडिकेटर लिस्ट पे ही जाना है। कई बार Traders कई बार ऐसे गलती कर देते हैं कि वो बार बार इसी इंडिकेटर को यहाँ से उठा के ऐसे दोबारा से अप्लाई कर देते हैं, तो वहाँ पर आपको प्रॉब्लम आ सकता है, दो तीन ट्रेड आपके एक साथ हो जाएंगी। इसलिए आपको हमेशा याद रखना है कि राइट क्लिक करके आपको इंडिकेटर लिस्ट के अंदर जाना है और वहाँ जाने के बाद ही आपको ये बटन ट्रेडिंग इंडिकेटर को डबल क्लिक करके कोई भी एडिटिंग करनी है अगर करनी है तो, अदरवाइज़ आप नॉर्मली लगा के इसको चला सकते हो। तो दोस्तों अभी मैं इस इंडिकेटर को हटा देता हूँ क्योंकि ये इंडिकेटर का काम हो गया है, मैंने आपको समझा दिया है कि एक इंडिकेटर कैसे काम करता है। अब इसके बाद दोस्तों आगे चलते हैं और अगले इंडिकेटर्स के बारे में बात करते हैं। सेकंड और मोस्ट कॉमन इंडिकेटर जिसका नाम है सुपर ट्रेंड। ज़्यादातर लोग सुपर ट्रेंड इंडिकेटर को यूज़ करते हैं। सुपर ट्रेंड इंडिकेटर के अंदर क्या क्या इनपुट्स हैं और उनका क्या क्या यूजेज है दोस्तों उसके बारे में बात करते हैं। अब देखिए सबसे पहले यहाँ पर हमने लिखना है एन बी आर पीरियड, जो कि सुपर ट्रेंड के दो पैरामीटर्स हैं वो यहाँ पर लिखे हुए हैं, मल्टीप्लायर और पीरियड, वो हमने टेन और फोर रखे हैं, उसको आप जो मर्जी अपने हिसाब से रख सकते हैं। दूसरे उसके बाद अगला ऑप्शन यहाँ पर है ए पी आई की पेस्ट करने का, वो मैंने यहाँ पर पेस्ट कर दी। उसके बाद हमें सिलेक्ट ब्रोकर करना है, ब्रोकर की ब्रोकर हमने सिलेक्ट कर दिया। उसके बाद ये है quantity management on. Quantity management का मतलब ये है कि अगर हम चाहते हैं कि क्वांटिटी हमारी स्प्लिट हो जाए, यानी कि मान लीजिए आप तीन क्वांटिटी पे ट्रेड करते हैं और तीन अलग-अलग जगह स्टॉप लॉस लगाना चाहते हैं, तीन अलग-अलग जगह टारगेट लगाना चाहते हैं, तो यहाँ पर क्वांटिटी मैनेजमेंट आपके काम की चीज़ है। अदरवाइज़ आप क्वांटिटी मैनेजमेंट को ऑफ कर सकते हैं। मान लीजिए अगर मैं उसको ऑन करता हूँ तो यहाँ पर किस तरीके की पोजीशन बनी हुई है वो मैं बता देता हूँ। यहाँ पर तीन क्वांटिटी टोटल लगी हुई हैं। सौ पॉइंट के टारगेट पे, सौ पॉइंट के स्टॉप लॉस पे पहला क्वांटिटी आपका निकलेगा, दो सौ पॉइंट के स्टॉप लॉस पे दूसरा क्वांटिटी निकलेगा, तीसरा पॉइंट तीन सौ पॉइंट के स्टॉप लॉस पे तीसरा आपका टारगेट लॉट निकल जाएगा। तो इस तरीके से आप इसको सेट कर सकते हो। मान लीजिए पहला आप चाहते हो पंद्रह पॉइंट पे स्टॉप लॉस रहे, दूसरे का आप चाहते हो बीस पॉइंट का स्टॉप लॉस रहे, तीसरे लॉट का आप चाहते हो कि इक्कीस पॉइंट का स्टॉप लॉस रहे। तो इस तरीके से आप अपने स्टॉप लॉस तीन अलग अलग सेट कर सकते हो। ऐसी टारगेट भी आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हो। जैसे मान लो पहला टारगेट आप पंद्रह चाहते हो, दूसरा टारगेट आप पच्चीस चाहते हो और तीसरा टारगेट आप चालीस चाहते हो। तो इस तरीके से भी आप इन चीज़ों को सेट कर सकते हो। और यहाँ पर क्वांटिटी भी डली हुई है, तीन क्वांटिटी। एक चीज़ का हमेशा हमें ख्याल रखना है कि अगर हम क्वांटिटी टोटल तीन रखने हैं तो टोटल स्टॉप लॉस जो तीन स्टॉप लॉस हैं इनमें भी जो टोटल क्वांटिटी आप डालो वो भी तीन होनी चाहिए और टारगेट में भी टोटल क्वांटिटी तीन होनी चाहिए, वरना आपका ट्रेड होना नहीं जाएगा, मतलब आपका ट्रेड वहाँ पर नहीं जाएगा क्योंकि आपकी जो क्वांटिटी है वो यहाँ पर वेरी कर रही है, किसी में दो लिखा है किसी में चार लिखा है, तो वो प्रॉब्लम करता है। यानी कि total quantity is equal to Total SL quantity and total target quantity, ये तीनों चीज़ बराबर होनी चाहिए तभी आपका ट्रेड आगे जाएगा। उसके बाद आते हैं मनी मैनेजमेंट ऑन पे। मनी मैनेजमेंट मनी मैनेजमेंट ऑन का मतलब है कि टोटल सौ पॉइंट का स्टॉप लॉस या टोटल सौ पॉइंट का टारगेट होने के बाद, यानी कि टोटल सौ पॉइंट का प्रॉफिट या टोटल सौ पॉइंट का लॉस होने के बाद आपका सिस्टम आपकी ट्रेड को अगर बंद करना है आपने तो इसको ऑन रख सकते हो, अदरवाइज इसको ऑफ कर रख सकते हो। तो अभी मैं इन दोनों को दोस्तों ऑफ कर रहा हूँ क्योंकि मुझे इन दोनों चीज़ों की ज़रूरत नहीं है, स्टॉप लॉस टारगेट की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर कैंडल टाइप में अगर मुझे ट्रेंड कैंडल चाहिए तो सारी कैंडल लाल और हरी दिखाई देंगी, अगर मुझे नॉर्मल कैंडल चाहिए तो जैसी अभी कैंडल दिख रही है वैसी ही दिखाई देंगी। तो दोस्तों अब इसके बाद मैं इसको ओके कर देता हूँ। अब ओके करने के बाद आप देखेंगे कि ये मुझे अलग-अलग ट्रेंड की इंडिकेटर्स की लाइनें दिखा रहा है और कलर के हिसाब से मुझे बता रहा है कि मेरा सेल का सिग्नल कब आया था और क्या है इसमें आगे का ट्रेंड। तो ट्रेंड भी इसमें लाल कलर का दिखा रहा है और साथ ही में आपका यहाँ पर जो है ट्रेड जो है वो बाय सेल का दिखा रहा है। अब मैं आपको एक चीज़ इसमें करके दिखाना चाहता हूँ दोस्तों। अभी ये तो है आपका नॉर्मल पैरामीटर जो हमने लगाया था। अब आपको ये भी देखना होगा कि भाई ये Automatic Trading करता है या नहीं करता है, आपका जो स्ट्रेटजी है, तो वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ किस तरीके से Automatic Trading होती है। इसके लिए मैं इसके पैरामीटर्स के साथ कुछ छेड़छाड़ करूँगा, जिसके बाद ये बहुत जल्दी जल्दी सिग्नल जनरेट करने लग जाएगा। दोस्तों मैं आपको एक चीज़ पहले ही बता दूं कि जो मैं अभी करने जा रहा हूं वो सिर्फ ये दिखाने के लिए आपको कि सिग्नल आने पे किस तरीके से ट्रेड होता है, इससे इसका ट्रेडिंग से कोई लेना देना नहीं है। ऐसी स्ट्रेटजी लगाने से आपको प्रॉफिट नहीं होगा, तो प्लीज़ इसको आप ऐसे ट्राई ना करें, इसको इस तरीके से लगा के ना देखें। मैं ही लगा रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर मेरे अकाउंट में फंड नहीं है, तो ट्रेड हो जाता है तो अभी मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, अन्यथा इसमें बहुत सारी ट्रेड एक साथ आती हैं, आपको प्रॉब्लम हो सकती है। तो दोस्तों यहाँ पे मैं इसको ओके करने के बाद इसको क्लोज़ कर देता हूँ। अब यहाँ पर देखिए आप अलग-अलग यहाँ पर एरोज़ आ रहे हैं, बहुत जल्दी जल्दी फास्ट फास्ट एरोज़ बन रहे हैं। अब मान लीजिए मुझे नया ट्रेड का वेट करना है, तो नए ट्रेड का थोड़ी देर वेट करते हैं दोस्तों, देखते हैं नया ट्रेड कब बनता है। जैसे ही नया ट्रेड बनेगा तो यहाँ पर ये आपके ट्रेड जो है कंप्लीट करेगा, उसके लिए आप थोड़ी देर वॉच करिए। और जैसे ही तो दोस्तों आप देखिए यहाँ पर जैसे ही सेल का सिग्नल आया, नीचे हमें मैसेज भी आ गया है कि स्टेटस 200 और सक्सेस हो गया हमारा ऑर्डर। अब हम जाके यहाँ पे देख सकते हैं कि अभी पहले हमारे दो ऑर्डर्स थे, हम इसको रिफ्रेश करेंगे तो यहाँ पर हमें तीसरा ऑर्डर भी मिल जाएगा क्रूड ऑयल सेल का। वो हम यहाँ पे यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ। तो दोस्तों ये देखिए यहाँ पर एक पहला ऑर्डर हमने बाय का मारा था, जो कि मैंने आपको स्टॉप लॉस टारगेट दिखाने के लिए मारा था। उसके बाद ये लेटेस्ट ऑर्डर जो है वो सेल का है। अगर हम अपने ट्रेडिंग टर्मिनल पे जाएंगे तो यहाँ भी आप देखिए चार ऑर्डर्स आपको ये लेटेस्ट ऑर्डर सेल का दिखाई दे रहा है तीन बज के बारह मिनट चार सेकंड पे।
तो यहाँ पर इस तरीके से ये ऑटो ट्रेडिंग करता है। सुपर ट्रेंड के सिग्नल्स पे भी क्विक ऑर्डर्स ले सकता है। जैसे कि आपने देखा, जैसे ही बाय का या सेल का सिग्नल बना तुरंत ऑर्डर मार्केट में चला गया, तुरंत ऑर्डर का कंफर्मेशन हमें मिल गया। तो ये था दोस्तों सुपर ट्रेंड किस तरीके से काम करता है। बेसिक पैरामीटर 10 और 4 की यूज़ करते हैं हम लोग और 15 मिनट का टाइम फ्रेम इसमें भी यूज़ करते हैं दोस्तों। इसको भी अब मैं हटा रहा हूँ और अगले इंडिकेटर की तरफ चलते हैं दोस्तों। तो जो मैंने आपको बताए थे दोस्तों फ्री में जो इंडिकेटर हमें आपको देंगे, यानी कि जो सब्सक्रिप्शन के साथ Algo Terminal के जो सब्सक्रिप्शन उसके साथ जो कॉम्प्लीमेंट्री इंडिकेटर देंगे, उसमें तीसरा इंडिकेटर है दोस्तों मल्टी इंडिकेटर। ये इंडिकेटर दोस्तों बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट इंडिकेटर भी है Traders के पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि इसमें हमने काफ़ी कुछ किया हुआ है, जैसे कि काफ़ी सारे इंडिकेटर्स को इसमें हमने डाला हुआ है। जैसे मूविंग एवरेज आप देख सकते हैं, मूविंग एवरेज अगर दो मूविंग एवरेज के क्रॉसओवर पे आप ट्रेडिंग करते हैं तो दो मूविंग एवरेज का क्रॉसओवर लगा सकते हैं, तीन पे करते हैं तो आप तीन लगा सकते हैं। यहाँ पर उनकी वैल्यूज़ डाल सकते हैं और साथ ही में आप मूविंग एवरेज किस टाइप की चाहिए, वन का मतलब एक्सपोनेंशियल, ज़ीरो का मतलब सिंपल, और इस तरीके से आप अपने इसको जो है टाइप्स की भी चेंज कर सकते हैं। सेकेंडरी एक चीज़ मैं इंपॉर्टेंट जो इसमें है वो बताता हूँ कि ऐसा नहीं कि आप इसमें एक ही इंडिकेटर के थ्रू ट्रेड कर सकते हैं, आप चाहें तो कॉम्बिनेशन लगा सकते हैं। जैसे मान लीजिए आप चाहते हैं कि बॉलिंगर बैंड जो है अगर वो मेरे को मेरे हिसाब से बाय का सिग्नल दे रहा है, या पैराबॉलिक सार में मेरे को मेरे बाय का सिग्नल दे रहा है, या उसके बाद और कोई भी इंडिकेटर मान लीजिए आप एम को भी यूज़ करना चाहते हैं तो एम भी बाय, यानी कि अब आप कह रहे हैं कि तीन इंडिकेटर यानी कि एम पैराबॉलिक सार और आपका बॉलिंगर बैंड, अगर तीनों में बाय आए तो उसके बाद नेक्स्ट कैंडल से बाय करो, तीनों में सेल आए तो नेक्स्ट कैंडल से सेल करो। इस तरीके की स्ट्रेटजी आप अगर लगाना चाहते हैं तो उसको लगाने के बाद आप ओके करेंगे। ओके करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे कि इसने यहाँ पर राइट साइड में दिखाया एम ए सी डी, पैराबोलिक सार और बोलिंगर बैंड यहाँ पर सिलेक्टेड है। अब यहाँ पर हम देख सकते हैं कि लास्ट सिग्नल हमारे कब कब बने हैं। यहाँ पर ये आप देख सकते हैं ये जो एरोज दिखाई दे रहे हैं ये नेक्स्ट ये लास्ट सिग्नल्स के एरोज हैं। आपको प्रॉफिटेबिलिटी भी इसमें अच्छी खासी मिल जाए क्योंकि आप अपने कॉम्बिनेशन ऑफ इंडिकेटर्स के हिसाब से इसमें दोस्तों ट्रेडिंग कर सकते हैं। तो आप दोस्तों अपने कॉम्बिनेशन के हिसाब से यहाँ पर ट्रेडिंग कर सकते हैं जो भी चाहते हैं आप। इसमें मुझे शायद आपको ऑटो ट्रेडिंग करके दिखाने की ज़रूरत नहीं क्योंकि वो मैंने सुपर ट्रेंड में दिखाया। जैसे सुपर ट्रेंड के पैरामीटर्स हैं सेम इसी में भी पैरामीटर्स हैं, आप उस तरीके से अपना सेटिंग कर सकते हैं। मैं आपको दिखा देता हूँ। राइट क्लिक करके जब आप बॉटम पे जाएंगे तो आप देख सकते हैं क्वांटिटी मैनेजमेंट का ऑप्शन है, ऑन ऑफ करने का, वही सेम पैरामीटर्स सब में टोटल में आपको मिलते हैं। आपको अगर जिस तरीके से भी ट्रेडिंग करना है उस तरीके से आप कर सकते हैं। अगर आप क्वांटिटी मैनेजमेंट करना चाहते हैं तो इसको आप ऑन रख सकते हैं, अगर आप क्वांटिटी मैनेजमेंट नहीं रखना चाहते हैं तो आप इसको ऑफ रख सकते हैं और उसके बाद आप अपनी ट्रेडिंग को परफॉर्म कर सकते हैं। तो ये था दोस्तों मल्टी इंडिकेटर के बारे में। ये तीनों इंडिकेटर आपको कॉम्प्लीमेंट्री मिल जाते हैं जब आप सब्सक्रिप्शन लेते हैं हमारा Algo Terminal का। उसके अलावा जो हमारे पेड इंडिकेटर्स हैं दोस्तों उसके बारे में बात करते हैं। सबसे पहले मैं बात करूंगा इंट्रामैक्स की, जो कि इंट्राडे Traders के लिए बेस्ट इंडिकेटर्स हैं, बेस्ट इंडिकेटर है।
दोस्तों हमारे इंडिकेटर्स में एक चीज़ मैं आपको बता दूं, जो हम इंडिकेटर प्रोवाइड करते हैं और जिन इंडिकेटर्स के लिए हम चार्जेस पे करने के लिए बोलते हैं वो सब इंडिकेटर्स में कुछ खास होता है। यानी कि जैसे अगर मान लीजिए मैं इंट्रामैक्स की बात करूं तो इंट्रामैक्स में खास ये है दोस्तों कि आप इसमें परफॉर्मेंस रिपोर्ट देख सकते हैं। मतलब जो भी आपको परफॉर्मेंस रिपोर्ट आपको किसी इंडिकेटर में नहीं अभी तक मैंने दिखाई, वो मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ कि अगर मैं स्टॉप लॉस या टारगेट सेट करता हूँ और उसके बाद इसको अप्लाई करता हूँ तो ये मुझे दिखाएगा कि मेरी किस तरीके से एक्यूरेसी निकल के आ रही है, क्या प्रॉफिटेबिलिटी निकल के आ रही है और कैसे इंडिकेटर ने परफॉर्म। जैसे यहाँ पर ये दिखा रहा है अभी 59% की accuracy plus one one eighty one points का प्रॉफिट जो अभी ओवरऑल दिखाई दे रहा है, और अभी जो करंट ट्रेड चल रही है उसमें 14 पॉइंट का प्रॉफिट यहाँ पर दोस्तों चल रहा है। तो इस तरीके से इस इंडिकेटर के अंदर आपको परफॉर्मेंस के साथ प्रॉफिटेबिलिटी वगैरह सब कुछ चीज़ें यहाँ पर दिख जाती हैं। इंट्राडे का इंडिकेटर है, आप, आप देख सकते हैं। एम आई एस अगर आप ट्रेड करते हैं तो ब्रोकर आपको मार्जिन देते हैं, अच्छे खासे मार्जिन दे रहे हैं आजकल ब्रोकर। एल आई ब्लू बहुत अच्छा मार्जिन दे रहा है और आप जो है अकाउंट खुलवा सकते हैं अपना एल आई ब्लू में। अगर खुलवाना है तो आप बॉटम पे जा, जा सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिल जाएगा, वहाँ पर जाके आप अपने डिटेल्स डाल सकते हैं, आपका अकाउंट ओपन हो जाएगा। बीस रुपये की ब्रोकरेज लेते हैं दोस्तों वो, और साथ ही साथ एक्सपोजर भी बहुत अच्छा देते हैं। तो चलिए दोस्तों अब इसमें आगे बढ़ते हैं। ये था इंट्रामैक्स का, जिसमें मैंने आपको दिखाया कि किस तरीके की एक्यूरेसी वगैरह निकल के आती है। साथ में आपको मैं इसको दिखाता हूँ कि आ, इसमें मान लीजिए अगर आप और किसी पे करना चाहते हैं तो मान लीजिए बैंक निफ्टी पे करना चाहते हैं तो बैंक निफ्टी लगा सकते हैं। बैंक निफ्टी का चार्ट खोलना है, हमें राइट क्लिक करके पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम सेट करना है और साथ ही साथ फिर हम इसमें इंडिकेटर को इंट्रामैक्स को यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे परसेंटेज के हिसाब से आप स्टॉप लॉस टारगेट भी रख सकते हैं, पॉइंट्स के हिसाब से भी रख सकते हैं। एक एक करके मैं सारी चीज़ें बताता हूँ। सबसे पहली चीज़ ये है कि ट्रेड क्लोज कितने बजे करना है। यहाँ पर हमें चौदह तीस लिखना है। मार्केट जो है साढ़े तीन बजे बंद होती है, लेकिन इसका MT4 का जो सर्वर टाइम होता है वो आधा घंटा फास्ट चलता है। तो चौदह तीस का मतलब यहाँ पर दोस्तों तीन बजे है, यानी कि ढाई बजे मैंने लिखा उसका मतलब तीन बजे है, तो इंडियन टाइम के हिसाब से। तो यहाँ पर दूसरा लिखा है कि दोस्तों एंट्री प्राइस आपको देखना है नहीं देखना है, तो अगर आप देखना चाहते हैं कितने प्राइस पे आपकी एंट्री हुई तो आप इसको ट्रू कर सकते हैं। यहाँ पर टेक प्रॉफिट अगर टारगेट लेना है नहीं लेना है उसका ऑप्शन दिया हुआ है, अगर टारगेट लेना है तो आपको उसको ट्रू करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको टारगेट चूज़ करना है, कौन सा टारगेट लेना है, टारगेट वन लेना है, टू लेना है, थ्री लेना है। मान लीजिए मुझे टारगेट वन लेना है, स्टॉप लॉस टारगेट मुझे परसेंटेज में रखना है, तो मान लीजिए मुझे परसेंटेज में ही रखना है तो मैं इसको परसेंटेज कर सकता हूँ। अगर मुझे पॉइंट में रखना है तो मैं इसको पॉइंट कर सकता हूँ। मान लीजिए मुझे पॉइंट में रखना है और मैं यहाँ पे लिख देता हूँ कि मुझे 120 पॉइंट का टारगेट यहाँ पर चाहिए बैंक निफ्टी के अंदर। और यहाँ पर जैसे मान लीजिए उसके बाद स्टॉप लॉस है, स्टॉप लॉस का ट्रू करना है नहीं करना है वो कर सकते हैं आप ट्रू। और उसके बाद यहाँ पर पॉइंट डाल सकते हैं। पॉइंट में मान लीजिए मुझे टारगेट स्टॉप लॉस चाहिए, वो भी मुझे चाहिए एक सौ सौ पॉइंट का, मान लीजिए मुझे सौ पॉइंट का स्टॉप लॉस चाहिए और 120 पॉइंट का टारगेट चाहिए। One is to one point two का मुझे रेशियो मैंने यहाँ पर सेट कर दिया। उसके बाद ये लिखा हुआ है मैक्सिमम ट्रेड पर डे, एक दिन में कितनी ट्रेड करनी है, आप दो करना चाहते हैं दो लिखिए, एक करना चाहते हैं एक लिखिए, तीन करना चाहते हैं तीन लिखिए। अगर मैक्सिमम तीन बार सिग्नल आता है तो तीन बार ट्रेड लेगा, दो बार आता है तो दो बार लेगा, एक बार आता है तो एक बार ही लेगा। और अगर आपने एक बार सेट कर दिया यहाँ पर तो फिर अगर दूसरी बार तीसरी बार भी सिग्नल आता है तो वो नहीं लेगा, एक ही बार सिग्नल लेगा पूरे दिन में। तो यहाँ पर मैंने इसको दो बार सेट किया है, री एंट्री मुझे नहीं लेनी है तो मैंने री एंट्री को फॉल्स कर दिया है। उसके बाद शो अलर्ट करना है, अलर्ट तो आना चाहिए। उसके बाद यहाँ पर हम क्या करेंगे, अपनी एपीआई पेस्ट करेंगे, जो भी हम बनाएंगे बैंक निफ्टी का सिंबल वहाँ से सिलेक्ट करना होगा और उसके बाद एपीआई बनाएंगे। और यहाँ पर हम जाके काइट की जगह लिखेंगे दोस्तों एलाइस, काइट की जगह में यहाँ पे एलाइस सेलेक्ट करना है। एलाइस सेलेक्ट करने के बाद ओके कर देंगे। अगर आपका काइट का अकाउंट है तो काइट करेंगे, एलाइस का अकाउंट है तो एलाइस करेंगे। उसके बाद यहाँ पे देखिए क्लिक करते हैं तो यहाँ पर ये दोस्तों दिखा रहा है कि पचपन परसेंट की एक्यूरेसी आ रही है, लेकिन प्रॉफिटेबिलिटी की जहाँ बात करें तो सोलह सौ छिहत्तर पॉइंट का यहाँ पे प्रॉफिट मिल रहा है। अब देखिए दोस्तों प्रॉफिटेबिलिटी में मैंने पिछले वीडियो में भी बताया था कि देखो आप अगर स्टॉप लॉस को और टारगेट को इंक्रीज़ करते हो तो आपकी एक्यूरेसी जो है वो कम हो जाती है, लेकिन प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ जाती है। जैसे मान लीजिए यहाँ पर मैं इसको रखता हूँ, यहाँ पर मैं इसको दो सौ कर देता हूँ और यहाँ पर मैं इसको कर देता हूँ चार सौ, तो आप देखेंगे कि प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ जाएगी पर एक्यूरेसी घट जाएगी। तो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि देखो यहाँ पर दोस्तों इक्यावन परसेंट एक्यूरेसी आ रही है, लेकिन अड़तीस सौ पॉइंट हो गया सीधा, तो काफ़ी ज़्यादा पॉइंट्स यहाँ पर प्रॉफिट बढ़ जाता है। बट डिपेंड करता है कि आप एक्यूरेसी ज़्यादा चाहिए आपको या कम चाहिए। अगर आपको एक्यूरेसी ज़्यादा चाहिए तो प्रॉफिटेबिलिटी कम हो जाती है, और प्रॉफिटेबिलिटी चाहिए तो एक्यूरेसी कम हो जाती है। वो आप अपने हिसाब से सेटल कर सकते हो, जैसे भी आपको अच्छा लगे उस तरीके से आप इसको सेट कर सकते हो। कस्टमाइजेशन का ऑप्शन है पूरा, आप डेमो लेंगे तब आप इसको लगा लगा के चला चला के देख सकते हो अपने तरीके से कि किस तरीके का परफॉर्मेंस रिपोर्ट आ रहा है, किस तरीके से आपको स्ट्रेटजी करने से कितने पॉइंट का टारगेट या स्टॉप लॉस रखने से आपको अच्छी परफॉर्मेंस मिल रही है, वो भी आप यहाँ पे सेट कर सकते हैं। तो दोस्तों ये था इंट्रामैक्स के बारे में। अब मैं आपको एक और इंडिकेटर दिखाता हूँ जो कि पोजिशनल Traders के लिए है। जो अभी मैंने दिखाया वो इंट्राडे का था, अभी जो मैं आपको दिखा रहा हूँ वो पोजिशनल Traders के लिए है, उसका नाम है मनी मशीन। मनी मशीन के इनपुट्स में जाएंगे तो इनपुट आपको दोस्तों सारे इंडिकेटर्स में सेम ही मिलेंगे, क्वांटिटी मैनेजमेंट से ये नहीं चाहिए, पे मोड ये वो सब इसी तरीके के हैं। और उसके बाद हमें करना है दोस्तों ओके, ओके करने से यहाँ पे ये दिखाई दे रहा है। जैसे अभी यहाँ पर दिखा रहा है फोर फिफ्टी वन पॉइंट्स का लॉस दिखा रहा है, जो कि एक स्ट्रेटजी है क्रूड इसमें बैंक निफ्टी के अंदर। और लेकिन टोटल प्रॉफिट की अगर बात करें तो दोस्तों ये है आठ हज़ार तीन सौ पचपन पॉइंट का प्रॉफिट अभी तक हमें मिल रहा है यहाँ पर। इस पे लास्ट की जो दो डिजिट्स हैं दोस्तों वो डेसिमल डिजिट्स हैं, इसलिए मैं उनको काउंट नहीं कर रहा हूँ। सेवन फाइव जो वो डेसिमल डिजिट है, यहाँ पे भी सेवन जीरो जो है वो डेसिमल डिजिट है, तो मैं उसको भी काउंट नहीं कर रहा हूँ। बाय का सिग्नल अभी कंटिन्यू बता रहे हैं, और जहाँ पर सिग्नल जो है टोटल सिग्नल का जो प्रॉफिट है वो eight three five seven five points का यहाँ पर दोस्तों आपको मिल रहा है। उसके अलावा अगर क्रूड ऑयल में देखना चाहते हैं दोस्तों तो क्रूड ऑयल में भी आप मनी मशीन के इंडिकेटर को अप्लाई कर सकते हैं। अगर क्रूड ऑयल में आप अप्लाई करते हैं तो दोस्तों आपको दिखेगा क्रूड ऑयल में अभी तीन सौ आठ पॉइंट का यहाँ पर प्रॉफिट दिख रहा है आपको पोजिशनल स्ट्रेटजी में, और बाईस पॉइंट का करंट ट्रेड में प्रॉफिट दिख रहा है। तो इस तरीके से दोस्तों प्रॉफिटेबिलिटी पोजिशनल ट्रेडिंग में सिंपल सा फंडा है दोस्तों, तीन महीने कम से कम काम करना होता है तब हमें पता लगता है कि किस तरीके की परफॉर्मेंस, किस तरीके की एक्यूरेसी इंडिकेटर दे रहा है।
तो पोजिशनल ट्रेडिंग में आपको मार्जिन भी ज़्यादा लगता है, नॉर्मल का मार्जिन रखना पड़ता है। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ ये भी होती है कि इंट्राडे में तो आपको एक्यूरेसी जो है वो साठ सत्तर परसेंट के आसपास मिलती है, इसमें एक्यूरेसी कम मिलती है लेकिन प्रॉफिटेबिलिटी इसमें काफ़ी अच्छी खासी मिल जाती है, क्योंकि आपको इसमें रोज़ रोज़ का ट्रेडिंग करने का, देखने का कोई झंझट नहीं होता। एक बार लगा के छोड़ दिया तो एक महीने बाद आप देख सकते हैं कि आप क्या फंड है आपका, किस तरीके से क्या रिपोर्ट कार्ड है, सब चीज़ें यहाँ पर आपको मिल जाती हैं। तो दोस्तों ये थी पांच स्ट्रैटेजी, और पांच स्ट्रैटेजी के बारे में मैंने आपको बताया, ये भी बताया कि किस तरीके से इंस्टॉलेशन करना है MT4 का, किस तरीके से लिंक करना है Algo Terminal पे। Algo Terminal का एक जो सेक्शन में मेरे को था आपको पूरा करके बताना, पूरा समझाना, वो था यहाँ टर्मिनल का सेक्शन, वो मैंने इसको पूरा बता दिया आपको। कोई भी ब्रोकर आपका है, काइट है तो काइट का लॉगिन कर सकते हो, एलाइस है तो एलाइस का लॉगिन कर सकते हो, अपस्टॉक है तो अपस्टॉक का एपीआई की और यहाँ पर सीक्रेट डाल के आप लॉगिन कर सकते हो। लॉगिन करने के बाद आपको क्रिएट लिंक करना होता है। क्रिएट लिंक करने से आपका जो है सिंबल आपको जो भी क्रिएट करना है वो कर सकते हैं। एक चीज़ बड़ी खास है दोस्तों, वो मैं बता दूं आपको कि अगर आप अपना एलाइस ब्लू का, अपना ज़ीरोधा का, अपना अपस्टॉक का अकाउंट का आईडी पासवर्ड चेंज करते हैं और यहाँ पर आपने लॉगिन किया हुआ है उसको, तो सबसे पहले आपको अपना अकाउंट यहाँ से लॉग आउट करना होगा। लॉग आउट करके आपको दोबारा से लॉगिन करना होगा। इसमें एक चीज़ ये भी है एलाइस ब्लू में कि आपने एक बार लॉगिन कर दिया तो आपको रोज़ रोज़ यहाँ पर लॉगिन करने की ज़रूरत नहीं है। आगे दोस्तों इस वीडियो में जब मैं अगला वीडियो बनाऊंगा तो मैं आपको स्ट्रेटजीज़ के बारे में प्रूफ बताऊंगा कि स्ट्रेटजीज़ का जो सेक्शन है, इस सेक्शन को आप किस तरीके से यूज़ कर सकते हो। एक चीज़ बस मैं इसके बारे में बता देना चाहता हूँ दोस्तों कि अगर आप स्ट्रेटजीज यूज़ करते हैं तो ना आपको MT4 की ज़रूरत है, ना आपको किसी कंप्यूटर की ज़रूरत है, ना आपको किसी लैपटॉप डेस्कटॉप की ज़रूरत है। आप अपने मोबाइल से, अपने ब्राउज़र के थ्रू यहाँ से ट्रेडिंग स्ट्रेटजीज़ की सिग्नल्स को उठा सकते हैं, ट्रेडिंग स्ट्रेटजीज़ के सिग्नल को ले सकते हैं और अपनी ट्रेडिंग परफॉर्म कर सकते हैं। जो लोग चार्टिंग नहीं जानते, जिनको चार्टिंग का ए बी सी डी नहीं पता, जिनको बिल्कुल चार्टिंग करनी नहीं आती, वो हमारी स्ट्रेटजी के ऑप्शन पे जाके स्ट्रेटजी के ऑप्शन में स्ट्रेटजी चूज़ कर सकते हैं और स्ट्रेटजी चूज़ करने के बाद वो स्ट्रेटजीज़ पर ट्रेड कर सकते हैं। इसके बारे में अगले वीडियो में मैं आपको ब्रीफली बताऊंगा, अच्छे खासा मैं आपको पूरा इसका इंट्रोडक्शन दूंगा, बेसिक्स बताऊंगा, किस तरीके से लगाना करना है, सब चीज़ों की इन्फॉर्मेशन दूंगा। आज के लिए दोस्तों इतना ही। आशा करता हूं कि ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव था, आपको सारी चीज़ें समझ आ गई होंगी। अगर फिर भी आपको कोई चीज़ समझ नहीं आई, कोई कन्फ्यूज़न है, कोई क्वेरी है आपके माइंड में, तो आप हमारे दिए हुए नंबर्स पे कॉल कर सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे आपको, हमारी वेबसाइट के लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। अगर वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक ज़रूर ठोक दीजिए, मुझे अच्छा लगेगा। चलिए भाई दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, happy trading.